Hey everyone, I am Neha. Welcome to our YouTube channel Exam Topper. So student, आज का हमारा टॉपिक है सामान्य ज्ञान यानी कि general knowledge, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए for SSC GD, UPSI, UP police ASI या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम आप ले लीजिए, सभी एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ। टॉप थर्टी क्वेश्चन हैं इस वीडियो में और एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप सभी को करना होगा कमेंट बॉक्स में। सो वीडियो देखते रहिए लास्ट तक। और मोस्टली ये जो वीडियो है ये SSC GD, UPSI और यूपी पुलिस एएसआई को ध्यान में रखते हुए मैं लेकर आई हूँ और जीके का एक पार्ट आपको डेली मिलेगा अभी। सो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल है हमारा Exam Topper, उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर सभी वीडियोस के पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, truth love and little malice पुस्तक के लेखक कौन है? आपको बताने हैं truth love and little malice जो बुक है इसके राइटर कौन है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा खुशवंत सिन्हा। खुशवंत सिन्हा जो हैं ये truth love and little malice पुस्तक के लेखक हैं। अच्छा, इस बुक के बारे में कुछ बात कर लेते हैं, truth love and little malice की। तो ये जो बुक है ये 2002 में पब्लिश की गई थी और ये जो है खुशवंत सिंह की आत्मकथा का शीर्षक है, ये भी आपको याद रख लेना है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ खुशवंत सिन्हा की, तो ये जो थे खुशवंत सिन्हा एक प्रसिद्ध भारतीय लेखक थे, पत्रकार थे, स्तंभकार थे। और जो खुशवंत सिंह थे इन्होंने लंदन के किंग्स कॉलेज में बैरिस्टर भी जो है ये रहे हैं, जो खुशवंत सिन्हा हैं, याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा कौन सी है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा जाता है, है ना। एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा कौन सी है? तो राइट आंसर हो जाएगा wings of fire, option number C जो है यहाँ पर ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, विंग्स ऑफ फायर जो है ये अब्दुल कलाम की आत्मकथा है। अगर मैं बात करूं एपीजे अब्दुल कलाम की, तो ये भारत के पूर्व राष्ट्रपति जो हैं ये रहे हैं, यानी कि पूर्व राष्ट्रपति थे अब्दुल कलाम भारत के, और मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी इनको कहा जाता है एपीजे अब्दुल कलाम को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इकेबाना जापानी कला है। इकेबाना जो है ये एक जापानी कला है और ये किससे संबंधित है? तो ये जो इकेबाना है ये फूलों की एक व्यवस्था है, यानी कि फूलों से सजावट की एक विधि है इकेबाना, जो कि एक जापानी कला है, याद रख लेना है आपको, ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए यदि मैं यहाँ पर बात करूँ जापान की करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जापान की कैपिटल है टोक्यो, प्राइम मिनिस्टर हैं योशिहिदे सुगा और नारुहितो जो है वो सम्राट हैं जापान के 126वें। मुद्रा की यदि बात की जाए यानी कि करेंसी की, तो करेंसी येन है जापान की। अगला क्वेश्चन है, निर्वात में यदि, तीन वस्तुएं लोहा, कागज और पत्थर को गिराया जाए तो पृथ्वी पर कौन सबसे पहले गिरेगा? क्वेश्चन आपको समझना है कि यदि निर्वात में तीन वस्तुओं को, और वो तीन वस्तुएं कौन-कौन सी हैं, तो लोहा है, कागज है और पत्थर है। यदि इन तीनों को निर्वात में एक साथ गिराया जाता है तो पृथ्वी पर सबसे पहले कौन गिरेगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तीनों एक साथ आएंगे। डी ऑप्शन याद रख लेना है। अब समझिएगा कैसे। देखिए, यदि लोहा, कागज और पत्थर को एक साथ गिराया जाता है तो उन पर जो जी का मान है, यानी कि जो गुरुत्वीय त्वरण है, वो एक समान लगता है, लेकिन निर्वात में जो हवा का प्रतिरोध है वो एकदम नहीं लगता। तो ये जो तीनों हैं वो एक साथ गिरेंगे, याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के प्रसिद्ध नेता जिनका नाम नाना साहेब था, वह कहाँ पलायन कर गए थे? सबसे पहले तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे हो जाता है क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के एक प्रसिद्ध और प्रमुख नेता नाना साहेब ये लास्ट में कहाँ पलायन कर गए थे? तो करेक्ट आंसर नेपाल यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है, जो विद्रोह है, ये मेरठ से प्रारंभ हुआ था, याद रख लेना है। अब देखिए, जो, अ, जो ये नाना साहेब थे, ये अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वतंत्रता के प्रथम संग्राम के एक शिल्पकार थे। इनका मूल नाम पूछा जाता है कि, अ, नाना साहेब का मूल नाम क्या था, तो धोंडू पंत जो था ये इनका मूल नाम था। जन्म की यदि बात करूं तो उन्नीस मई अठारह सौ चौबीस को इनका जन्म हुआ था। मृत्यु की यदि बात की जाए तो चौबीस सितंबर अठारह सौ उनसठ को इनकी डेथ हो गई थी। और इन्होंने जो है कानपुर से अंग्रेजों के विद्रोह का नेतृत्व किया था, ये भी आपको याद रख लेना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, निम्न में से राजा राममोहन राय ने जो है किससे संबंधित नहीं है? देखिए, आपको बताना है कि जो राजा राममोहन राय हैं वो किससे संबंधित नहीं है, और इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को करना होगा कमेंट बॉक्स में। ओके, इसका आंसर कीजिएगा सभी लोग कमेंट बॉक्स में कि जो राजा राममोहन राय हैं वो किससे संबंधित नहीं है, पूछा गया है। ओके, वैसे आप सभी जानते हैं कि राजा राममोहन ने बहुत सारे कार्य किए थे, तो इसका आंसर मैं चाहूँगी आप लोग कमेंट बॉक्स में करें। अगला क्वेश्चन है, तीसरा कर्नाटक युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, क्योंकि देखिए टोटल जो कर्नाटक युद्ध के नाम से जाने जाते हैं, वो चार युद्ध हुए थे टोटल। अब यहाँ पर जो पूछा गया है वो है तीसरा युद्ध, जो किस किस के बीच लड़ा गया था। तो ये लड़ा गया था अंग्रेजी फौज और फ्रांसीसी फौज के बीच, यानी कि इंग्लैंड और फ्रांस के बीच लड़ा गया था, है ना। और ये क्यों लड़ा गया था? तो ये इन दोनों के अपने वर्चस्व स्थापना की कोशिशों को लेकर लड़ा गया था। और ये जो है एक सात वर्षीय युद्ध था, यानी कि सात वर्षों तक चलने वाला युद्ध था, जो कि सत्रह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ तिरसठ तक जो है चला था। अब इसमें जो है अंग्रेजी फौज की जीत हुई थी, यानी कि इंग्लैंड की जीत हो गई थी इस तीसरे युद्ध में, करेक्ट, ओके। अगला क्वेश्चन है, बेलूर मठ कहाँ स्थित है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा पश्चिम बंगाल, यानी कि वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में है बेलूर मठ। अब देखिए बात कर लेते हैं पश्चिम बंगाल की, तो कैपिटल होती है Kolkata, chief minister Mamata Banerjee and governor हैं जगदीप धनखड़। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो राइट आंसर देखिए यहाँ पर हो जाएगा एंडरसन। ओके, एंडरसन जो थे ये दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे। यदि पूछ लिया जाए कि उत्तरी ध्रुव यानी कि नॉर्थ पोल पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था, तो वो था रॉबर्ट पियरी, जो कि 1980 में नॉर्थ पोल पर पहुंचा था। और रोआल्ड एमंडसन इनका जो है पूरा नाम है रोआल्ड एमंडसन, जो कि साउथ पोल पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। विश्व का सबसे बड़ा तो आप सभी जानते हैं प्रशांत महासागर यानी कि पैसिफिक ओशियन। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा आर्कटिक महासागर, ऑप्शन नंबर बी। विश्व का सबसे छोटा महासागर है आर्कटिक महासागर और विश्व का सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर। अब ये जो आर्कटिक महासागर है ये करीब 6.1 मिलियन वर्ग आ, मील क्षेत्र में जो है फैला हुआ है। यदि इसकी गहराई की मैं बात करूं तो 3953 फीट जो है इसकी गहराई है। और इसका जो सबसे जो सबसे गहरा बिंदु है, जो सबसे गहरा बिंदु है उसकी जो गहराई है वो है 18,264 फीट। और इसकी सीमा किन किन देशों से लगती है यानी आर्कटिक महासागर की, तो Greenland, Canada, Norway, Alaska and रूस, याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मृत सागर यानी कि डेड सी। डेड सी भी इसको कहा जाता है। अब देखिए यदि मैं यहाँ पर मृत सागर की बात करूँ तो समुद्र तल से करीब चार चार सौ चालीस मीटर जो है ये नीचे है। समुद्र तल से करीब 440 मीटर नीचे है, तो कह सकते हैं कि दुनिया का सबसे निचला बिंदु जो है वो मृत सागर है। कह नहीं सकते है, एक्चुअल में है दुनिया का सबसे निचला बिंदु मृत सागर, जो कि 440 मीटर नीचे है और इसको जो है खारे पानी की सबसे निचली झील भी कहा जाता है मृत सागर को। अगला क्वेश्चन है, ग्रेट बैरियर रीफ किस देश में है? तो ग्रेट बैरियर रीफ से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जो कि है ऑस्ट्रेलिया देश में, ऑप्शन नंबर सी। ऑस्ट्रेलिया में भी कहा तो ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी तट से करीब 1400 मील तक जो है ये फैला हुआ है ग्रेट बैरियर रीफ, और ये जो है विश्व का सबसे व्यापक और समृद्ध प्रवाल भित्ति पारिस्थितिकी तंत्र है, जो कि 2900 से अधिक भित्तियां और 900 से अधिक द्वीपों से मिलकर बना है। ये आपको याद रख लेना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, वह अर्थव्यवस्था जिसमें सरकारी पर निजी दोनों का उपक्रम हो क्या कहलाती है? वह अर्थव्यवस्था जिसमें सरकारी व निजी दोनों का उपक्रम हो क्या कहलाती है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था कहलाती है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, डियागो गार्सिया एक छोटा द्वीप है, ये निम्न में से किस महासागर में स्थित है? सीधा सीधा आंसर कीजिए कि जो डियागो गार्सिया द्वीप है ये किस महासागर में स्थित है? तो ये स्थित है हिंद महासागर में। Correct answer option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, द्रव की बूंद की आकृति गोल होने का क्या कारण है? देखिए, यदि आप ऊपर से पानी गिराते हैं तो उसकी जो बूंद बनती है वो गोल बनती है, तो correct answer option number B हो जाएगा, पृष्ठ तनाव। द्रव की जो बूंद की आकृति होती है वो पृष्ठ तनाव के कारण गोल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है? तो नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है भारी जल का, और भारी जल को ड्यूटीरियम ऑक्साइड भी कहा जाता है, और ड्यूटीरियम ऑक्साइड का फॉर्मूला होता है डी टू ओ, याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पानी का घनत्व कितना कितना होता है? तो पानी का घनत्व जो होता है वो होता है एक हज़ार किलोमीटर प्रति घन मीटर होता है, याद रख लेना है। और एक्चुअल की यदि बात की जाए तो नौ सौ सत्तानवे घन किलोग्राम प्रति मिनट प्रति मीटर होता है। लेकिन देखिए 1997 तो नौ सौ सत्तानवे तो उसको ना अप्रॉक्स करके ये एक हज़ार किलोमीटर घन मीटर बोल सकते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है, Wuhan diary distance from quarantine city किताब किसके द्वारा लिखी गई? तो ये क्वेश्चन है करंट अफेयर 2020 का आफ्टर कोरोना, यानी कोरोना के बाद का ये क्वेश्चन है, जब कोरोना भारत में भी एंट्री कर चुका था उसके बाद ये बुक लिखी गई थी। तो ये लिखी गई थी फांग फांग के द्वारा, जो कि क्वारंटाइन सिटी वुहान के ऊपर कोरोना सिटी वुहान के ऊपर है ये बुक, यानी कोरोना से रिलेटेड है फांग फांग। अगला क्वेश्चन है पॉलिटिक्स इन इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो पॉलिटिक्स इन इंडिया बुक के राइटर हैं Rajni Kothari. Option number B हो जाएगा करेक्ट आंसर, रजनी कोठारी। अगला क्वेश्चन, लाइफ ऑफ पाई किसकी पुस्तक है? देखिए लाइफ ऑफ पाई किसकी पुस्तक है? तो ये है यान मॉर्टल की। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, यान मॉर्टल। अब मैं यान मॉर्टल की यदि बात करूं तो ये कैनेडियन राइटर हैं, कैनेडियन लेखक हैं और इस बुक के लिए इनको मैन बुकर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। याद रख लेना है, लाइफ ऑफ पाई के लिए यान मॉर्टल को मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वैसे तो ये इनका जो जन्म है स्पेन में हुआ था, लेकिन ये एक कैनेडियन लेखक हैं। अगला क्वेश्चन, शुतुरमुर्ग के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। आपसे पूछा जाता है कि विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है, तो शुतुरमुर्ग होता है, जिसका अंडा पाँच किलो का होता है। अब यहाँ पर पूछा गया है कि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है, तो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा पक्षी है एमू। याद रख लेना है, ऑप्शन नंबर सी एमू या फिर इम्यू, है ना, हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए जो संस्थाएं हैं उनसे ना, जैसे यूनेस्को हो गया, यूनिसेफ, डब्ल्यू एच ए, ऐसी जो संस्थाएं हैं उनके स्थापना और हेडक्वार्टर पूछ लिए जाते हैं, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। यूनेस्को का मुख्यालय, तो यूनेस्को का मुख्यालय है पेरिस, फ्रांस में, यानी फ्रांस की कैपिटल पेरिस में है। अब मैं बात करूं यहाँ पर यूनेस्को की, तो यूनेस्को की फुल फॉर्म होती है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसको स्टैब्लिश किया गया था सिक्सटीन्थ नवंबर 1945 को, यानी 16 नवंबर 1945 की स्थापना हुई थी यूनेस्को की। और हेड जो है वो आद्रे अजोले हैं, ओके, लेडी हैं एक आद्रे अजोले। अगला क्वेश्चन है पोखरण में किस वर्ष पहला परमाणु परीक्षण आयोजित किया गया? देखिए एक क्वेश्चन तो आपका क्वेश्चन में ही क्लियर हो जाता है कि जो पहला परमाणु परीक्षण आयोजित किया गया था वो किया गया था पोखरण में। अब आपको बताना है कि किस वर्ष आयोजित किया गया था, तो वो किया गया था 1974 में, ऑप्शन नंबर ए। राजस्थान के पोखरण में पहला परमाणु परीक्षण 1974 में किया गया था। इसका कोड नेम पूछ लिया जाता है, तो कोड नेम क्या था? स्माइलिंग बुद्धा जो था ये इसका कोड नेम था। अगला क्वेश्चन, भारत में वित्तीय वर्ष कब से प्रारंभ होता है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी।
भारत में वित्तीय वर्ष यानी कि फाइनेंस ईयर कब से प्रारंभ होता है? तो एक अप्रैल से प्रारंभ होता है फाइनेंस ईयर भारत में, जो कि 31 मार्च को खत्म होता है, याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन, लार की प्रकृति कैसी होती है? देखिए वही लार जो हमारे मुंह में बनती है, लार की प्रकृति। यदि आप लार का पीएच मान यदि आपको पता है तो आप उसकी प्रकृति भी बता देंगे। तो लार का जो पीएच होता है वो होता है सिक्स सिक्स पॉइंट फाइव और पीएच लेवल मैंने आपको बताया ही है पीएच स्केल बनाकर। तो लार की प्रकृति होती है अम्लीय, क्योंकि देखिए जो सात से कम पीएच जिसका होता है वो अम्लीय होता है और सात से ज़्यादा पीएच जिसका होता है वो क्षारीय होता है और जिसका सात होता है वो उदासीन होता है। और अब मैं यहाँ पर बात कर लेती हूँ लार की। ओके, जो देखिए लार होती है ना, ये 99% जल का एक पदार्थ होती है, यानी 99% जल से बनी होती है, जो कि पाचन तंत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होती है, है ना। लार ग्रंथियां होती हैं ना, जो लार ग्रंथियां होती हैं वो 24 घंटे में करीब एक से डेढ़ लीटर लार को स्रावित करती हैं। याद रख लेना है, एक से डेढ़ लीटर लार को स्रावित करती हैं लार ग्रंथियां। अगला क्वेश्चन, आर्कीपेलागो का क्या आशय है? तो राइट आंसर आपको बताना है कि आर्कीपेलागो किसे कहा जाता है। राइट आंसर बी हो जाएगा द्वीप को। द्वीप को आर्कीपेलागो भी कहा जाता है। द्वीप यानी कि द्वीपों का एक वृंद या फिर समूह, उसको कहा जाता है आर्कीपेलागो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 मई को। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा correct answer. International day for biodiversity जो कि 22 मई को मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। अगला क्वेश्चन, किस देश को उगते हुए सूरज का देश कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि जापान होगा कि नॉर्वे होगा। तो किस देश को उगते हुए सूरज का देश कहा जाता है? तो जापान को कहा जाता है उगते हुए सूरज का देश, ऑप्शन नंबर बी। ओके, और मिडनाइट, देखिए एक क्वेश्चन बनता है कि रात को किस देश में सूरज निकलता है या फिर दिन होता है, तो वो होता है नॉर्वे। मिडनाइट सन वाला देश वो है नॉर्वे, और उगते हुए सूरज का देश है जापान। यदि पूछ लिया जाए कि भारत में सबसे पहले किस राज्य में सूर्य उगता है, तो वो उगता है अरुणाचल प्रदेश में, ये भी आपको याद रख लेना है। ओके, अगला क्वेश्चन है रॉकीज, एंडीज और एटलस। देखिए ये अलग-अलग पर्वत हैं, है ना। रॉकी, एंडीज, एटलस और हिमालय किस प्रकार के पर्वत के उदाहरण हैं? तो ये सभी जो हैं वलित पर्वत के उदाहरण हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन है, तिब्बत के लोग किसको देवी माता मानते हैं? तो जो तिब्बत के लोग हैं वो नंदा देवी को देवी माता मानते हैं, नंदा या फिर सुनंदा देवी। ओके, नंदा देवी या फिर सुनंदा देवी को देवी माता मानते हैं तिब्बत के लोग। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बाल्ट्रो ग्लेशियर कहाँ स्थित है? तो बाल्ट्रो ग्लेशियर जो है इंपॉर्टेंट है, देखिए ग्लेशियर से क्वेश्चन है, तो बाल्ट्रो ग्लेशियर स्थित है पाकिस्तान में, याद रख लेना है ऑप्शन नंबर डी। पाकिस्तान में भी कहा तो उत्तरी पाकिस्तान के गिलगिट बाल्टिस्तान में स्थित है बाल्ट्रो ग्लेशियर। देखिए यदि पाकिस्तान ना देकर बाल्टिस्तान दे दिया जाए तो वहां पर करेक्ट आंसर बाल्टिस्तान हो जाएगा, याद रख लेना है गिलगिट बाल्टिस्तान। ओके, अगला क्वेश्चन से पहले वीडियो यदि अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिए। इथोपिया का पुराना नाम क्या है? तो इथोपिया का पुराना नाम है Abyssinia, option number A. Abyssinia जो है ये इथोपिया का पुराना नाम है, पूछ लिया जाता है। जैसे कि इजिप्ट का मिस्र था, है ना, वैसे भी अभी भी मिस्र ही बोलते हैं। अगला है फ्रेंच इंडिया की राजधानी क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। फ्रेंच इंडिया की राजधानी थी पांडिचेरी, पुडुचेरी भी इसको कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी। ओके, अगला क्वेश्चन, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है और आपको पता होना चाहिए। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है और ऐसा माना जाता है कि जो समुद्रगुप्त था ये कभी हारा नहीं था, कभी नहीं हारा था अपने जीवन काल में। Next and last question, Maurya साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का क्या नाम था? तो मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम था पण, ऑप्शन नंबर ए, और पण को कार्षापण भी कहा जाता था। और ये जो पण मुद्रा थी ये चांदी और तांबे के मिश्रण से बनी हुई मुद्रा थी। तो टोटल मैंने आपको कराया थर्टी फाइव क्वेश्चन। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो like, share, comment and channel को सब्सक्राइब जरूर करें। पीडीएफ के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, जिसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी Exam Topper. और टॉपिक मुझे सजेस्ट करते रहिए, मैं लाने की कोशिश करूंगी। और अब आपको मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.